चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमश्कार विने क्लासेज की ओनलाइन क्लास में एक बार फिर से आपका हादिक स्वागत अभिनंदन प्रशनावली 2.3 और ये प्रशन हमारा पहला है अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने सारे दोस्तों को शेर करो देखो प्रशनी क्या है प्रशनी है निम्न लिखित मैं से किस से सुन्य निरुपित नहीं होगा यानि ये नीचे आपके चार कथन लिखे हुए है उसमें जिसमें सुन्य नहीं आएगा वो हमें उत्तर बताना है कौन सा है अब अगर हम इन चारों को सरल करें तो सबसे पहला देखो A पलस 0 यानि कि हमें 1 में 0 को जोड़ना है तो अब हमेशा ध्यान रखना कि किसी संख्या में 0 हम जोड़ते हैं तो उसको कोई प्रभाव नहीं पड़ता एक में 0 जोड़ने पर एक ही आएगा दो में 0 जोड़ने पर दो ही आएगा तीन में 0 जोड़ने पर तीन ही आएगा है ना यानि जीरो का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है तो हम अगर इसकी जोड करें तो एक में जीरो जोडने पर किता आएगा एक ही आएगा ठीके अब दूसरा देखो बी जीरो इंटू जीरो देखो जीरो एक ऐसी संक्या है जिससे आप अगर 100 को गुणा कराऊंगे तो व जीरो बट्टा दो जीरो बट्टा दो का मतलब क्या होता है जीरो बट्टा दो का मतलब होता है जीरो में दो का भाग देना ठीके अब जीरो में दो का भाग क्या किसी भी संक्या का भाग दो उत्तर के आएगा जीरो ही आएगा तो इसको भी आप ध्यान रखना कि जीरो में हम किसी संख्या का भाग देते हैं तो उत्तर भी 0 आता है अब इसको पहले हम सरल करते हैं तो 10 माइनस 10 10 में से 10 किया कितना होगा? 0 फिर नीचे किता है बटा 2 अब 0 बटा 2 का मतलब क्या आया? 0 ही आया अब हमारा उत्तर क्या होगा? हमारा प्रश्ण था किस से सुन्य निरूपित नहीं होगा? है ना? तो ये जो पहला प्रश्ण है A A जो हमारा है वो उत्तर हो जाएगा भई इसमें 0 नहीं आया बाकी सब में क्या आया? 0 तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? A अगला प्रश्न देखो प्रश्न है यदि दो पूर्ण संख्याओं का गुननफल सुन्य है तो क्या हम कह सकते हैं कि इन में से एक या दोनों ही सुन्य होने चाहिए उधारन देकर अपनी पुष्टी कीजिए तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है पूर्ण संख्याओं का गुननफल तो सबसे पहले बताओ पूर्ण संख्या क्या होती है तो जो संख्या जीरू से प्रागंब होती है और अनन्त तक चलती है उसे हम क्या कहते हैं पूर्ण संख्या कहते हैं तो इसमें से कोई भी संख्या का हम गुणा करें, जैसे मैंने एक संख्या कोई भी लेली एक मान लो, ठीके, और इसमें दूसरी संख्या मैंने लेली जीरो, तो इनका गुणा जीरो कब होगा, जब इसमें एक संख्या क्या हो, जीरो हो, या फिर दोनों ही संख्या क्या हो, ज लब है प्रॉश्ण वापस पढड़ता हैं ज़ंधी दो पून संख्याओं का गुणनंफल सुन्य तो क्या हम यह कर सकते हैं कि इन में से एक या दोनों ही सुन्य होने चाहिए देखो सुन्य कब होगे कोई भी संख्या जब इन दोनों का गुणनफल जब हम कर रहे हैं तो इसमें से कोई भी एक जो है वो सुन्य होना चाहिए तब ही इनका गुणा जो है वो जीरो होगा तो हम कहेंगे हाँ यह सत्य है यह सत्य है ठीक है यह इसका उत्तर हो जाएगा अब इसमें हम उधारन भी दे सकते हैं पूर एक्जामपल कि अगर हम कोई पूर्ण संख्या लेते हैं इसमें से अगर कोई भी एक संख्या लेते हैं जैसे मैंने रेलिया मान लो 10 है ना 3, 4, 5 इसके आगे जो भी संख्या आती है वो सब तो 10 इसका गुणा अगर मैं 0 से कराऊं तो क्या आएगा? 0 आएगा फिर मैं अगर 12 का गुणा 0 से कराऊंगा तो भी 0 आएगा अगर मैं 1, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 3, 5 इतनी बड़ी संख्या लूँ और इसको 0 से गुणा कराऊं तो इसका उत्तर भी के आएगा? 0 ही आएगा और अगर मैं दोनों संख्या 0 ले लूँ और इन दोनों का गुणा कराऊं तो अभी उत्तर के आएगा? 0 ही आएगा तो किसी भी पूर्ण संख्या का अगर हम गुणन फल करते हैं तो उनका गुणन फल सुन्य कब होगा? उनका गुणन फल सुन्य तभी होगा जब इन दोनों में से कोई एक संख्या क्या हो? 0 हो तभी इनका गुणा क्या होगा? 0 होगा या फिर दोनों ही क्या हो? 0 हो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि 0 इंटू 10 बराबर कितना होगा? 0 इसका मतलब है किसी भी संख्या को 0 से गुणा कराने पर उत्तर हमेशा क्या आएगा? 0 ही आएगा प्रश्न संख्या 3 है यदि दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल एक है तो हम कह सकते हैं कि इन में से एक या दोनों ही एक के बराबर होने चाहिए उधर हम देखकर अपने उत्तर की फुष्टी कीजिए तो देखो प्रश्न क्या कह रहा है? कि दो संख्याओं का गुणनफल कितना आना चाहिए? एक आना चाहिए तो मान लो मैंने कोई एक संख्या ले ली एक ये आपके क्या है? पूर्ण संख्या है ना वो 0,1,2,3,4 कुछ भी हो सकता है इन दोनों का मैं गुणनफल हमेशा कितना आये? एक आये तो ऐसा कब संख्या है एसा तभी संख्या कितना हो एक हो जैसे मान लो मैंने दौ का एक से गुणना कराया तो उत्तर कितना आएगा? दौ आएगा जैसे मान लो मैंने 5 का एक से गुणा करा है तो उत्तर कितना आएगा? 5 आएगा है ना? हम जो टेबल बोलते हैं, पाड़ा बोलते हैं 5 एक हम 5 तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर मैं कोई भी संख्या ले लूँ जैसे मैंने ले ली 5344 है ना? और उसका अगर मैं एक से गुणा कराता हूँ, तो उत्तर कितना आएगा? 5344 इसका कहने का मतलब यह है कि किसी भी पूर्ण संख्या का गुणा कराने पर एक कब आएगा? किसी भी पूर्ण संख्या का गुणा एक तभी आ सकता है, जब दोनों ही संख्या क्या हो? एक एक हो, है न, तभी एक और एक का गुणा एक आएगा, इसके अत्रिक्त, अगर किसी भी दूसरी पूर्ण संख्या का अगर हम एक से गुणा कराते हैं, तो वही संख्या आ जाती है, यह हमें ध्यान रखना होगा, है न, कि अगर हम दोनों पूर्ण संख्याएं एक लेते ह और दोनों को हम गुणा कराते हैं तो हमारा उत्तर कितना आएगा एक आएगा इसके अलावा यदि कोई भी पूर्ण संख्या ले और उसे हम एक से गुणा कराए तो वही पूर्ण संख्या आ जाएगी तो यह थोड़ा आप ध्यान रखना इसमें प्रश्ण संख्या चार है वीतरण विदी से ग्यात कीजिए यानि हमारे पास यह तीन प्रश्ण है और इसमें हमें वीतरण विदी से गुणा करना है किस विदी से गुणा करना है अब कैसे करना है देखो जैसे यहाँ पर है 728 into 101 है ना तो आपके कौन सी संख्या जो है वो 0 वाली है जैसे मान लो 10, 100, 1000 है ना या फिर 10, 20, 30 ऐसी संख्या आपको बनाने है जिसके पीछे क्या आजाए 0 आजाए तो ऐसी संख्या बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं देखो जैसे मान लो हमारे पास फ्रश्ने है 728 into 101 तो क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता 728 into 101 को मैंने लिख दिया 100 plus 1 वही 100 plus 1 का मतलब क्या होता है 101 होता है समझ गए ना तो मैंने 101 को क्या लिख दिया 100 plus 1 100 से कितना ज़ादा 100 से 1 ज़ादा फिर यहां देखो दोनों के बीच में गुणे का निसान है और इसको मैंने bracket में डाला है bracket में क्यों डाला है कि जब कोई भी संख्या हम किसी संख्या में प्लस करते हैं add करते हैं तो उनको ऐसे bracket में लिखना सही रहता है यानि ये दोनों ही मिला कर कितना बनता है 101 बनता है और इसको मैंने किसमें लिख दिया कोश्टक के अंदर लिख दिया अच्छा अब वीतरन नियम ये कहता है कि जब हम कोश्टक से गुणा करते हैं इसका गुणा इस पहले वाले से भी होता है और इसका गुणा इस दूसरे वाले से भी होता है तो अब देखो पहले वाले का 100 से गुणा कितना आसान हो जाएगा देखना 728 का मुझे किस से गुणा करना है एक से अभी हमने एक नियम पढ़ाता कि किसी भी संख्या को हम एक से गुणा करते है तो वही संख्या आ जाती है तो 728 का मैं अगर एक से गुणा करोंगा तो कितना आ जाएगा 728 ही आ जाएगा अब इसके पिछे कितने 0 है 2 0 तो इसके पिछे आप 2 0 लगा दो जब आप 728 का 100 से गुणा करोंगे और जब आप गुणा करके वापस सबको जोड़ोंगे तो वास्ताव में उत्तर यही आएगा आप चेक कर लेना तो यह गुणा करना कितना आसान है तो यह तो गुणा हो गया अब वीत्रन नियम कहता है कि 728 का 100 से गुणा हो गया अब 728 का आपका किस से करना है एक से गुणा करना है लेकिन एक बात ध्यान रखना यहाँ पर ध्यान क्या रखना है कि 728 का 100 से गुणा किया तो यह उत्तर आ गया अब 728 का एक से गुणा करूंगे तो इससे पहले बीच में क्या रहा है प्लस आ रहा है तो यहां प्लस लगाएंगे तो 728 का एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा वापस 728 अब इन दोनों में जोड़ दो यानि 728 फिर दो जिरो इसमें आपको 728 इस प्रकार से जोड़ना है तो जैसे ही हम इसमें जोड़ेंगी तो 8 और 7 कितना हो गया 15 हसल का ए यह हो गया तीन और यह साथ 73,528 इसका क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा 73,528 तो देखो वीतरन विजी से यह कितना आसान हो गया है अब अगर यह समझ में नहीं आया तो आप यह दूसरा वाला देखो यह आपको समझ में आ जाएगा तो वीतरन विजी से अब मुझे करना है 5437 का गुणा 1001 से है न तो सबसे पहले 5437 को ऐसे ही लिख दो इंटू को भी ऐसे ही लिख दो लेकिन देखो यह क्या है यह 1000 से एक जादा है तो इसको मैं लिख से तंग 1000 प्लस एक आई बात समझ में अब हम वीतरन नियम से क्या करें कि गुणा करेंगे यानि इसका एक बार इससे गुणा यानि 5437 का एक हजार से गुणा ठीक है अब 5437 का एक से गुणा लेकिन इसके बीच में क्या रहा है प्लस आ रहा है तो देखो इसका इससे गुणा हो गया अब इसका इससे गुणा होगा इससे पहले बीच में क्या आ तो 54386 अब किसे गुरा होगा एक से गुरा होगा तो अब देखो 5436 का 1000 से करना है कि पहले तो कितना आया 5436 ही आया अब कितने 0 इसके पीछी 3 0 है तो इसके पीछे आप 3 0 लगा दो कितना आसान इसका गुणा हो गया है ना अब यह प्लस का निसाथ अब 5437 का एक से गुणा कराने पर क्या आता है वही आता है तो 5437 हो गया अब इन दोनों को जोड़ दो तो 0 में 7 जोड़ा 7 0 में 3 जोड़ा 3 0 में 4 जोड़ा 4 7 में 5 जोड़ा 12 हातल का 1 3 और 1 कितना हो गया 4 फिर 4 और यह 5 तो यह आपका क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा अगला परशन है चार्श आण सो चौबिस का 25 से गुणा तो इसमें देखो 824 का 25 से गुणा करना है तो इसको हम लिख सकते हैं 824 गुणा अब देखो 25 यानि 20 से कितना जादा 5 जादा तो इसको मैं लिख सकता हूँ वही 20 से 5 जादा आई बात समझ में अब वीत्रन नियम से क्या करेंगी इसका इस से गुणा और इसका इस से गुणा बहुत सारल है देखो कैसे पहले 824 का आपको करना है 20 से गुणा इस से गुणा हो गया अब 824 का 5 से गुणा तो 824 का 5 से गुणा फिर इन दोनों में यहां प्लस का निसान तो यहां आपको प्लस का निशान लगा देना है ठीक है अब देखो इसका गुणा कितना आसान है आपको क्या करना है आट सो चौबिस को दो से गुणा करना है तो आट सो चौबिस का आप दो से गुणा कर दो चार दुनी आठ दो दुनी चार आट दुनी सोला तो यह हो गया 1648 अब यह 0 इसके आगे लगा दो 10 एथा 10, 20 एथा 20 लगा दो आगे बात समझ में कितना आसान होता है देखो गुणा करना फिर प्लस अब 824 का 5 से गुणा कर दो तो 824 का 5 से गुणा कर देते हैं 2520 हसल का दो 520 10 और 12 हसल का एक 4541 तो इसकी जो गुणा है वो कितना आ गया 4120 अब दोनों को क्या करो जोड़ दो तो हम दोनों को जोड़ देते हैं तो 0 और 0 कितना हो गया 8 और 2 कितना हो गया 10 हसल का 1 1 और 1 2 2 और 4 6 हो गया फिर 4 और 6 कितना हो गया 10 हो गया हसल का 1 1 कितना हो गया 2 आप अराम से जोड़ना मैंने सीधा जोड़ दिया है तो इसका उत्तर कितना आ गया 20,600 तो इस प्रकार से हमें ये तीन प्रश्ण करने हैं अगले तीन प्रश्ण देखते हैं क्या है दी हमारे पास है 4,275 को 125 से गुणा करना है देखो बड़े ध्यान से देखना बहुत अच्छा प्रश्ण है और बहुत मज़ेदार प्रश्ण है सबसे पहले हम क्या करेंगे भी 4,275 को हम ऐसे ही लिख देते हैं ठीक फिर गुणा 125 का मतलब क्या हुआ 125 का मतलब हुआ 100 से 25 जादा 100 से 25 ज़ादा अब क्या हम इसको भी जीरो में बदल सकते हैं क्या बिलकुल बदल सकते हैं भई ये तो 100 हो गया फिर ये 25 का मतलब क्या है कि 20 से 5 ज़ादा 20 से 5 ज़ादा अब 120 और 5 सब को जोड़ेंगे तो वापस कितना आया 125 12625 यानि 125 को हम ऐसे लिख सकते हैं है ना तो सबसे पहले एक फिर इसके बार में 20 फिर प्लस 2 दो क्या है एगशी जिरो फिर प्लस 5 तो इन सब को जोडने पर वापस कितना होगा 125 होगा है ना तो इस प्रकार से हम इसको लिख सकते हैं अब क्या करना है अब देखो इस 4245 का एक बार इस से गुणा होगा फिर एक बार इसके आगे वाले से गुणा होगा फिर एक बार इसका इस तीसरे वाले से गुणा होगा तीनों से गुणा होगा तो यह मैं चीन हटा देता हूं आप इसको समझ लेना तो सबस से पहले 4275 का किस से गुणा होगा 100 से गुणा होगा फिर यह प्लस का निशान आ रहा है तो यहां प्लस का निशान लगाना है अब 4275 का किस से गुणा होगा 20 से गुणा होगा है ना एक बार इस से एक बार इस से और लाश्ट में इस से प्लस का निशान 4275 का किस से गुण से गुणन होगा अब गुणा कितना आसान देखना 4215 का किस से गुणा करा दो। एक से गुणा करा दो एक का गुणा कराएंगे तो कितना आएगा 4200 पिच्च्चतर ही आएगा अब यह दो जिरो है तो यहाँ दो जिरो लगा दो देखो इसका गुणा हो गया कितना आया वहाली 4000 चार लाग सतेशाजार पांसो और यह प्लस करनी साथ ठीक है अब इसका गुणा इस से कराना है तो क्या करो चार अजार दो से गुणा करा दो तो खराते देखो पांच एकम पांच पांच दुनी दस हासल का एक साथ दुनी चवदा और एक अंधरा हासल का एक दो दुनी चार और एक पांच चार दुनी आठ फिर देखो यह एक जिलो बज गया तो यह एक जिलो इसके पीछे लगा दो मैंने गुणा सिधा किया है, आप अराम सिरफ कॉपे में गुणा कराके फिर यहां लिख देना, अब इसका गुणा कराते हैं, तो पचाओं पचीस, हासल के दो, साथो पंज़ पैटीस और दो सैंतीस, हासल का तीन, पादुनी दस और तीन, तेरा, हासल का एक पान्च और दी 35, अब इन सब में हम जोड जेते हैं, तो सबसे पहले हैं, चार लाक, सताइस हजार, पान्च सो, इसमें हमें जोडना है, पिकिया सी हजार, पान्च सो, फिर हमें जोडना है, 21,375 तो यह हो गया 5, 7, 5 और 5, 10 और 3, 13 हसल का 1, 8 और 5, 13 और 14 हसल का 1, 2 और 1, 3, 8 और 3 किते हो गए? 11, 11 और 2, 13 हसल का 1 यह हो गया 5 तो अपना जो उत्तर आएगा वो आएगा 5, 34,375 तो यह हमारा उत्तर हो जाएगा इसका उत्तर, इन सब को जोड़ने पर किता आएगा 5, 34,375 तो इस प्रकार से आपको जो है प्रश्न करने हैं अब एक E वाला अंतिम कर देते हैं यह वाला कर देते हैं तो देखो 504 इंटू 35 इसको हम क्या लिख सकते हैं? 504 इंटू 30 प्लस 5 है ना? 30 से कितना ज़्यादा? 5 ज़्यादा अब एक बार इसका इस से गुणा और एक बार इस से गुणा तो 504 का एक बार किस से गुणा? 30 से गुणा फिर 504 का एक बार किस से गुणा? 5 से गुणा इन दोनों के बीच क्या है? प्लस तो यहां भी क्या जाएगा? प्लस दोनों को जोड़ दो यह हो गया 0 दो और दो 4 पांच और 6 पिर 2 और 5 कितना हो गया साथ और यह उतरा जाएगा 17640 इस प्रकार से हमें यह प्रश्न करना है है ना पांच वा प्रश्न है निम्न लिखित प्रतिरूप का अध्यन कीजिए यानि यहां पर जो लिखा हुआ है उसको हमें बड़े ध्यान से समझना है फिर और अगले दो चरण बताईए इसके आगे जो दो चरण आएंगे वह हमें बताने है और यह कैसे हो रहा है यह भी बता रहा है तो सबसे पहले देखो यहां पर एक है यहां पर आठ है और इसमें हम एक जोड रहे है आठ और एक का गुणा करके एक जोड रहे है तो उत्तर कितना आ रहा है नो आ रहा है फिर यहां पर देखो एक एक दो यानि बारा इंटू 8 गुणा 8 का ही हो रहा है फिर इसमें हम 2 जोड रहे हैं तो उत्तर किता आ रहा है अंठाण वे यानि 9 फिर बाद में 8 नो और एक कम 8 ठीक है फिर देखो यहां एक दो फिर एक दो तीन यानि 123 का गुणा 8 से हो रहा है और यहां पर किता जुड रहा है 3 तो यहां पर एक फिर एक दो फिर एक दो तीन ऐसे बढ़ रही है संख्या फिर एक दो तीन चार एक दो तीन चार पांच और आठ का गुणा हो रहा है लेकिन उत्तर क्या आ रहा है देखो उत्तर आ रहा है एक सो तेविस का आठ से गुणा और तीन जोडने पर नो आठ साथ यानि एक कम आ करो कि यहां पर 1 2 3 4 5 है ना सब की संख्या जाईगी 1 2 3 4 5 6 और गुणा 8 फिर प्लस 5 के बाद कितना आता है 6 जैसे ही हम इसका 8 से गुणा करके 6 जोडेंगे तो जो संख्याईगी वो क्या आएगी 9 8 7 6 5 5 आगया 5 के बाद पहले क्या आता है 4 तो यहां पर आ जाएगा 4 यह हमारा उत्तर हो जाएगा तो यह पहला चरण हो गया इसके बाद क्या आएगा कि अब क्या करो 1 2 3 4 5 6 6 तक हो गया फिर 7 भी ले लो और इसका गुणा किस से करा दो 8 से फिर यहां 6 आ तो चार के पहले क्या ता है 3 तो यह हमारा क्या हो जाएगा उत्तर तो यह हमने दो चरण उत्तर निकाल दी है ना प्रश्नी क्या था कि यह जो प्रतिरूप है उसको बड़े ध्यान से समझे और अगले दो चरण बताओ तो हमने यह अगले दो चरण बता दी तो प्यारे ब के लिए आपको YouTube के सर्च में जाना है उपर लिकना हाए विने क्लासेज और तर्फोलग सर्च करना है इसमें आपको मेरा चैनल दिाई देगा चैनल में आप को जाना है इसके बाद में यहां पर देखो होम वीडियो और पैलिस्ट का उपसन में तो इस प्रकार से आप मेरी प्लेइलिस्ट पा सकते हैं.